नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है आप सभी के अपने परिवार studentelite में। प्यारे दोस्तों, हम लोग percentage में चल रहे थे और आपको हमने टॉपिक नंबर पांच तक कंप्लीट करवा दिया था, प्रश्न संख्या 45 तक। आज हम लोग आगे बढ़ेंगे, टॉपिक नंबर सिक्स से देखेंगे, प्रश्न संख्या 46 से देखेंगे, टॉपिक नंबर छह और प्रश्न संख्या 46 से आगे बढ़ेंगे। चलिए देखिए, इस प्रकार का भी प्रश्न आपको एग्जाम में बार-बार देखने के लिए मिलेगा। पढ़िए क्या कहता है प्रश्न। एक प्रश्न समझ जाओगे, इस टॉपिक का पूरा कल्याण हो जाएगा। कहता चावल के मूल्य में 10% की कमी होने से एक साहूकार जो है वह साढ़े चार सौ रुपया में पांच किलो चावल जो है वह अधिक खरीद पाता है, तो चावल का प्रति केजी घटा हुआ मूल्य बतावें। चावल का प्रति केजी घटा हुआ मूल्य बतावें। देखिए अब यहां पर दो बात ध्यान रखना, घटा हुआ मूल्य, बढ़ा हुआ मूल्य। देखिए यह क्या होता है, अगर वर्तमान में किसी चीज का कीमत बढ़ता है तब उसको दो नाम से पुकारा जाता है, बढ़ा हुआ कीमत या वर्तमान कीमत। अगर वर्तमान में किसी चीज का कीमत घटता है तब उसको हम दो नाम से पुकारते हैं, घटा हुआ कीमत भी बोल सकते हैं या वर्तमान कीमत बोल सकते हैं। समझ बात को? तो घटा हुआ कीमत, बढ़ा हुआ कीमत कहने का मतलब क्या होता है चेला? वर्तमान कीमत। अगर वर्तमान में किसी चीज का कीमत बढ़ेगा तो उसको बढ़ा हुआ मूल्य या फिर वर्तमान मूल्य बोलेंगे। अगर वर्तमान में किसी चीज का कीमत घटेगा तो उसको घटा हुआ मूल्य या फिर वर्तमान मूल्य बोलेंगे। समझ रहे हैं ना? तो घटा हुआ मूल्य, बढ़ा हुआ मूल्य कहने का मतलब है कि वर्तमान मूल्य आपसे पूछा जा रहा है। अब पढ़िए प्रश्न को बारीकी ढंग से। चावल के मूल्य में 10% की कमी होने से एक साहूकार साढ़े चार सौ में पांच किलो चावल अधिक खरीद पाता है। चावल का प्रति केजी घटा हुआ मूल्य बतावें, यानी वर्तमान मूल्य बताना है प्रति किलोग्राम। अब देखिए ध्यान दीजिए, अपने ऊपर बात को लेके जाइए। साढ़े चार सौ रुपया लेके हम मार्केट जाया करते थे, कंटिन्यूटी है ना, यानी वो हमारा आदत था कि साढ़े चार सौ लेके जाते थे और एक निश्चित मात्रा में जो है हमको चावल मिलता था, दस केजी, बीस केजी, पच्चीस केजी जो भी हो, है ना। लेकिन जब वही साढ़े चार सौ रुपया लेकर के जब एक दिन गए तो दुकानदार बोला कि आज कीमत में जो है ना दस प्रतिशत का गिरावट आ गया है, परिणाम स्वरूप आपको जितना चावल हम देते थे, है ना, उससे जो है पांच किलो चावल जो है आज अधिक वही पैसा में मिल जाएगा। यानी कहने का मतलब है कि साढ़े चार सौ रुपया में जितना चावल हमको मिला करता था, उससे आज 10 परसेंट कम कीमत में ही, यानी साढ़े चार सौ के नब्बे प्रतिशत कीमत में ही उतना चावल हमको आज मिल जाएगा। अच्छा सोचिए, तो साढ़े चार सौ लेके जाते थे, निश्चित मात्रा में चावल हमको मिलता था, लेकिन आज कीमत में दस प्रतिशत का कमी हो गया, यानी वही चावल हमको साढ़े चार सौ के नब्बे प्रतिशत कीमत पर मिल जा रहा है। तो मेरे पास बच कितना गया, दस परसेंट रुपया तो बच गया ना भाई, साढ़े चार सौ का दस प्रतिशत मेरे पास बच गया, जिसके कारण हम जो है पहले के अपेक्षा पांच केजी चावल अधिक खरीद पाए। अच्छा, तो वही पैसवा में पांच किलो अधिक खरीद रहे हैं, तो उसका कारण है, कारण क्या हो रहा है, साढ़े चार सौ का दस प्रतिशत यानी कीमत में गिरावट, यानी वर्तमान में जो पांच किलो हम चावल अधिक खरीद पा रहे हैं उसका कारण है साढ़े चार सौ का दस प्रतिशत, नहीं क्या है, साढ़े चार सौ का दस प्रतिशत कीमत में दस प्रतिशत गिरावट होने के कारण ही जो है हमको पांच किलो चावल अधिक खरीदने का अवसर मिल गया। यहां साहूकार का बात था, हम अपने ऊपर बात लेके जा रहे हैं, यानी साहूकार को पांच किलो अधिक खरीदने का अवसर क्यों मिल गया, क्योंकि चावल के कीमत में दस प्रतिशत का गिरावट हो गया, यानी जितना साढ़े चार सौ में हमको जितना चावल मिलता था आज उसका नब्बे प्रतिशत कीमत में ही उतना चावल साहूकार को मिल रहा है, यानी हम अपने ऊपर सोचेंगे तो हमको मिल रहा है, दस प्रतिशत कीमत बच जा रहा है, इसी के बदले हमको पांच किलो चावल अधिक खरीद पाते हैं इस यही पैसा में, यानी पांच किलो चावल का जो कीमत है ना वह साढ़े चार सौ का दस प्रतिशत है वर्तमान में, नहीं तो एक किलो का कीमत निकालने के लिए क्या करेंगे, चलो पांच से डिवाइड कर लेंगे। अब देखिए दो शून्य से दो शून्य काट लीजिए, पैंतालीस बटा पांच यानी कितना हो जाएगा आपका, यह हो जाएगा नौ रुपए प्रति किलोग्राम। कितना मेरे भाई, नौ रुपए प्रति किलोग्राम आपका उत्तर हो जाएगा। ऑप्शन कौन सा हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर हो जाएगा आपका सी। यही आपका चावल का प्रति केजी घटा हुआ मूल्य कहिए चाहे वर्तमान मूल्य कहिए, दोनों बात एक ही है, यह दोनों कीमत है आपका, है ना। या तो इसको घटा हुआ मूल्य भी आप बोल सकते हैं, घटा हुआ मूल्य, या फिर इसको वर्तमान मूल्य आप बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं, वर्तमान मूल्य, दोनों नाम से आप इसको पुकार सकते हैं। समझ गए ना बात को? तो पहले तो हम आपको स्पष्टता यह दिए कि अगर वर्तमान में किसी चीज का कीमत घटता है चला तब उसको दो नाम से आप पुकारोगे, घटा हुआ कीमत या तो वर्तमान कीमत। अगर वर्तमान में किसी चीज का कीमत बढ़ता है मेरे भाई तब उसको दो नाम से हम पुकारते हैं, बढ़ा हुआ कीमत या तो वर्तमान कीमत। तो एक साहूकार जो है साढ़े चार सौ में जो है, है ना, दस प्रतिशत कमी होने के कारण चावल की कीमत में दस प्रतिशत की कमी होने के कारण जो है साढ़े चार सौ में पांच किलो चावल अधिक खरीद पाता है। तो पांच किलो अधिक खरीदने का कारण क्या हो रहा है, साढ़े चार सौ का दस प्रतिशत जो वर्तमान में पांच किलो चावल का कीमत है, एक किलो का निकालने के लिए पांच से डिवाइड कर लेंगे, यानी चावल का वर्तमान कीमत जो है वह नौ रुपए प्रति किलोग्राम हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न पे आ जाइए, है ना।
कहता चीनी के मूल्य में 10% की वृद्धि हो जाने के कारण एक व्यक्ति 400 में जो है 8 किलोग्राम चीनी कम खरीद पाता है। चीनी का प्रति केजी बढ़ा हुआ मूल्य बतावे। फिर वही बात, अच्छा बढ़ा हुआ मूल्य कहने का मतलब क्या हुआ? बढ़ा हुआ मूल्य कहे, बढ़ा हुआ मूल्य आपसे बोला जाए या फिर वर्तमान मूल्य बोला जाए, दोनों एक ही चीज हुआ, यही आपको बताना है। अच्छा देखो आराम से बात को समझो। चीनी के मूल्य में 10% का वृद्धि हो गया, वृद्धि होने के कारण एक व्यक्ति 400 में 8 किलो चीनी जो है वह कम खरीद पाता। कहने का मतलब है कि व्यक्ति 400 रुपया लेके मार्केट जाया करता था, उसको निश्चित मात्रा में चीनी मिलता था, 10 किलो, 20 किलो, 30 किलो, 25 किलो जो भी मिले। लेकिन आज दुकानदारवा बोला कि मतवा 10% बढ़ गया है, परिणाम स्वरूप आपको जितना चीनिया मिलता था उससे 8 किलो चीनी आज कम मिलेगा। अच्छा 8 किलो चीनी कम मिलने का कारण क्या है? कीमत में 10% का बढ़ोतरी, यानी 400 से 10% ज्यादा अब लगता, यानी सौ चार सौ जितना लगता था एक निश्चित मात्रा में चीनी उसको खरीदने के लिए, आज वही चीनी खरीदने के लिए 400 से 10% ज्यादा कीमत लगेगा, यानी 400 का 10% जो है, है ना, इसी के कारण जो है 8 किलो उसको चीनी कम मिल रहा है, है ना। तो यह 400 का 10% वर्तमान में 8 किलो का कीमत है, तो 1 किलो का निकालने के लिए क्या करेंगे, 8 से डिवाइड कर लेंगे, है ना, काट करके हटा लीजिए, चालीस बटा आठ, यानी चीनी का वर्तमान कीमत क्या हो जाएगा, 5 रुपए प्रति किलोग्राम। कितना मेरे भाई, 5 रुपए प्रति किलोग्राम आपका उत्तर हो जाएगा। ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, है ना। आखिरकार उसको 8 किलो चीनी कम खरीदने, कम खरीद पा रहा है, वही पैसा में जितने, जिसमें उस निश्चित मात्रा में उसको जो चीनी मिलता था उससे आज 8 किलो चीनी उसको कम मिला। उसका कारण क्या है, कीमत में 10% का बढ़ोतरी, यानी 450 का 10% जो है वह वर्तमान में 8 किलो का कीमत है, 1 किलो का निकालने के लिए 8 से डिवाइड कर लीजिए, 5 रुपए प्रति किलोग्राम हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न पे आ जाइए। देखो क्या कहता है चेला, कहता दाल के मूल्य में, है ना, 30% की कमी हो जाने से कोई व्यक्ति जो है 350 में 7 किलो जो है दाल जो है अधिक खरीद पाता है, यानी कहने का मतलब 350 रुपया वह कंटिन्यूटी मार्केट लेके जाया करता था, उसको एक निश्चित मात्रा में दाल जो है, निश्चित मात्रा में दाल उसको मिलता था, 10 किलो, 20 किलो, 25 किलो जो भी हो, लेकिन आज कीमत में 30% का कमी हो गया, परिणाम स्वरूप उसको जितना दाल मिलता था उससे जो है 7 केजी दाल आज अधिक खरीद पाता, वही पैसा में दाल का प्रति केजी घटा हुआ मूल्य पूछा गया। घटा हुआ मूल्य कहने का मतलब क्या कहा गया, वर्तमान मूल्य आपसे पूछा गया है। चलिए वर्तमान मूल्य।
अच्छा उतना ही पैसा में जो है उसको आज सात किलो दाल ज्यादा मिल रहा है, उसका कारण क्या? कीमत में तीस प्रतिशत का गिरावट, यानी साढ़े तीन सौ का, ध्यान दीजिएगा, साढ़े तीन सौ का जो तीस प्रतिशत है ना, है ना, उसी के कारण उसको सात किलो जो है वह दाल जो है अधिक मिल रहा है, अधिक खरीद पा रहा है, यानी साढ़े सात, साढ़े तीन सौ का तीस प्रतिशत जो है वर्तमान में सात किलो दाल का कीमत है। तो एक किलो दाल का कीमत निकालने के लिए सात से डिवाइड कर लेंगे। चलिए काट करके हटा लीजिए मेरे भाई, सात से कट गया आपका पांच बार में, यानी पांच गुना तीन कितना हो जाएगा आपका पंद्रह रुपए प्रति किलोग्राम। कितना हो जाएगा आपका पंद्रह रुपए प्रति किलोग्राम आपका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन कौन सा हो जाएगा आपका? ऑप्शन नंबर हो जाएगा आपका सी। देखिए इस सब का फॉर्मूला भी है, अगर वर्तमान मूल्य आपसे पूछे तो रुपया बटा मात्रा गुने प्रतिशत बटा सौ, यही चीज है। तो फॉर्मूला रटने से बढ़िया है कि हम प्रोसेस को समझें। देखिए सिंपल सा बात है, अगर कीमत बढ़ेगा तो पहले के अपेक्षा उसको सामान कम मिलेगा, अगर कीमत घटेगा तो पहले के अपेक्षा उसको सामान ज्यादा मिलेगा। जितना प्रतिशत का वृद्धि या कमी होगा उसी के कारण उतना उसको कम मिलेगा या तो उतना ज्यादा मिलेगा, उसी के आधार पर एक किलो का कीमत निकाल लीजिए। चलिए अगला प्रश्न पे आ जाओ मेरे भाई। देखो क्या कहता है, कहता आलू के मूल्य में जो है, है ना, बीस प्रतिशत की वृद्धि हो जाने के कारण एक व्यक्ति जो है तीन सौ साठ रुपया में दस किलो आलू कम खरीद पा रहा है। अच्छा देखिए तीन सौ साठ रुपया लेके कंटिन्यूटी मार्केट जाया करता था, उसको आलू जो एक निश्चित मात्रा मिलता था, लेकिन एक दिन जब गया तो दुकानदारवा बोला कि मतवा जो है आज बीस परसेंट बढ़ गया भाई साहब, यानी आपको जितना मिलता था उससे जो है दस किलो आज कम मिल पाएगा। कारण उसका क्या है? कीमत में बीस प्रतिशत का बढ़ोतरी। आलू का प्रति केजी आरंभिक मूल्य पूछा। हाँ यहां पर देखिए प्रश्न का रूपरेखा चेंज हो गया। अभी तक आपने जितना भी प्रश्न आपको हमने बतलाया उसमें वर्तमान कीमत पूछा जा रहा था, तो हमने आपको बोला था कि चेला अगर वर्तमान में किसी चीज का कीमत बढ़ता है तो उसको दो नाम से पुकारते हैं, बढ़ा हुआ कीमत या तो वर्तमान कीमत। अगर वर्तमान में किसी चीज का कीमत घटता है तो उसको दो नाम से पुकारते हैं, घटा हुआ कीमत या तो वर्तमान कीमत। तो अभी तक वर्तमान कीमत पूछा जा रहा था, आरंभिक कीमत पूछा जा रहा है, यानी पहले का कीमत क्या है। तो देखिए पहले हमेशा वर्तमान कीमत निकालना होगा, तब पीछे के कीमत पे आपको जाना होगा। तो पहले वर्तमान मूल्य निकाल लेते हैं, फिर जाएंगे पीछे आरंभिक कीमत यानी पहले का कीमत आपसे पूछा गया। पहले वर्तमान कीमत देखिए, आखिरकार उसको दस किलो आलू कम खरीद पा रहा है, उसका कारण क्या है? कीमत में बीस प्रतिशत का वृद्धि, यानी तीन सौ साठ का जो बीस प्रतिशत है, है ना, इसी के कारण तो दस किलो कम खरीद पा रहा है। तो तीन सौ साठ का जो बीस प्रतिशत है ना, वह वर्तमान में दस किलो आलू का कीमत है। एक किलो का निकालने के लिए दस से डिवाइड कर लेंगे, है ना, काट करके हटा लीजिए, दो से कट गया आपका पांच बार में, यानी कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा छत्तीस बटा पांच रुपए प्रति किलोग्राम। क्या हो जाएगा? छत्तीस बट्टा पांच रुपए प्रति किलोग्राम। यह तो आलू का वर्तमान कीमत है। अगर पूछता आलू का प्रति केजी वर्तमान कीमत बताइए या फिर बढ़ा हुआ कीमत बताइए, तब तो उत्तर यही छोड़ देते। लेकिन अब की बार पूछा गया आलू का आरंभिक कीमत बताइए, पहले वाला कीमत बताइए, यह तो बढ़ा हुआ कीमत है, तो लिखेंगे आरंभिक मूल्य बराबर, है ना, हाँ ध्यान दीजिएगा, आरंभिक मूल्य बराबर। आप देखो सिंपल सा बात है, जब भी पहले का कीमत पूछे, आरंभिक कीमत पूछे, तो हमेशा पहले वर्तमान कीमत निकाल लीजिएगा, उसके बाद पीछे जाएंगे। देखिए आलू का वर्तमान कीमत छत्तीस बटा पांच रुपए प्रति किलोग्राम। अब सोचिए कीमत में फिलहाल अभी वर्तमान में क्या हुआ है, तो कहोगे सर बीस प्रतिशत का वृद्धि हुआ है। अरे चेला, अगर कीमत अभी बढ़ा है, बीस प्रतिशत वृद्धि का फ्रैक्शन आपको क्या सिखलाए हैं, एक सौ बीस बट्टा सौ, फ्रैक्शन से परिचित करवा दिए हैं ना, कैसे फ्रैक्शन निकालते हैं, लाभ या वृद्धि का फ्रैक्शन जोड़ के, हानि बट्टा छूट कमी का फ्रैक्शन चेला घटा करके नहीं। तो कीमत में फिलहाल बीस प्रतिशत का वृद्धि हुआ है, बीस प्रतिशत वृद्धि का फ्रैक्शन एक सौ बीस बटा सौ। हमने आपको बतलाया था फ्रैक्शन का इस्तेमाल करने के लिए, जो बोला जाएगा फ्रैक्शन वही तैयार करना है, लेकिन परिस्थिति के हिसाब से उल्टा ऊपर नीचे घुमाते रहना है फ्रैक्शन को। अगर मान को बढ़ाना होगा तो बड़ा वाला ऊपर छोटा वाला नीचे, अगर मान को घटाना होगा छोटा वाला ऊपर बड़ा वाला नीचे। अब देखिए ना, तो कीमत में फिलहाल बीस प्रतिशत का वृद्धि हुआ है, तो अभी कीमत बढ़ा, इसका मतलब पहले का कीमत तो कम होगा, तो कम करने के लिए कम वाला ऊपर ज्यादा वाला नीचे, है ना, बटा एक सौ बीस कर लीजिए, कैलकुलेट कर लो। अब देखो पांच से कट गया आपका बीस बार में, अच्छा बीस से कट जाएगा आपका कितना बार में, छह बार में, और यहां से छह बार में, यानी आलू का प्रारंभिक कीमत कितना था, तो छह रुपए प्रति किलोग्राम। नहीं, आलू का प्रारंभिक कितना कीमत था, आलू का प्रारंभिक कीमत था छह रुपए प्रति किलोग्राम। ऑप्शन कौन सा टिक करोगे, ऑप्शन नंबर हो जाएगा आपका बी। तो वर्तमान कीमत निकालिए, अगर पहले का कीमत यानी आरंभिक कीमत आपसे पूछा जाए तो बस यह सोचना, अगर वर्तमान में कीमत बढ़ा है तो पहले का कीमत कम होगा, अभी का कीमत ज्यादा। अगर वर्तमान में कीमत घटा है तब सोचना पहले वाला कीमत ज्यादा होगा क्योंकि अभी का कीमत कम है। बस ये उल्टा सोच लेना है। चलिए अगला प्रश्न पे आ जाइए। कहता चीनी के मूल्य में जो है बीस प्रतिशत की कमी हो जाने से एक साहूकार पांच सौ में पांच किलो चीनी अधिक खरीद पाता है। तो पहले वर्तमान कीमत निकाल लीजिए, चीनी का प्रति केजी आरंभिक मूल्य पूछा, फिर वही बात पहले वाला पूछ दिया है, तो डायरेक्ट अब निकालेंगे, अब दो लाइन में नहीं, डायरेक्ट निकालेंगे आरंभिक मूल्य बराबर, नहीं आरंभिक मूल्य बराबर। आप पहले वर्तमान कीमत सोच लीजिए, उसके बाद पीछे चले जाइएगा।
आखिरकार साहूकार पांच किलो चीनी जो है उतना ही पैसा में अधिक खरीद पा रहा है, उसका कारण क्या है? कीमत में बीस परसेंट का कमी है ना। कहने का मतलब है कि पांच सौ का जो बीस प्रतिशत है ना, पांच सौ का जो बीस प्रतिशत है वही वर्तमान में जो है पांच किलो चीनी का कीमत है। तो एक किलो का निकालने के लिए पांच से डिवाइड कर लेंगे, यह चीनी का वर्तमान कीमत हो गया। आपसे कहता आरंभिक कीमत बताइए, पहले वाला कीमत बताना है, तो कीमत में फिलहाल कमी हुआ है बीस परसेंट का। अगर वर्तमान में कीमत घटाए चला, इसका मतलब पहले कीमत क्या होगा, ज्यादा होगा। तो बीस प्रतिशत कमी का फ्रैक्शन आपको क्या सिखलाए हैं, अस्सी बटा सौ। लेकिन मान को बढ़ाना है, पहले वाला मान ज्यादा होगा तो बढ़ाने के लिए बड़ा वाला ऊपर और छोटा वाला नीचे, यानी सौ बटा कितना हो जाएगा, अस्सी। एक लाइन में, अब दो लाइन में नहीं। चलिए कैलकुलेट कर लीजिए। <clears throat> अच्छा बीस से कट गया आपका कितना बार में, चार बार में। पांच चौके बीस से कट जाएगा आपका कितना बार में, पच्चीस बार में, यानी क्या हो जाएगा आपका पच्चीस रुपए प्रति किलोग्राम। क्या मेरे भाई, पच्चीस रुपए प्रति किलोग्राम, यही जो है चीनी का आरंभिक कीमत हो जाएगा, पच्चीस रुपए प्रति किलोग्राम हो जाएगा। क्या हो जाएगा, पच्चीस रुपए प्रति किलोग्राम इसका आरंभिक कीमत हो जाएगा। अगर वर्तमान में किसी चीज का कीमत बढ़ता है, इसका मतलब पहले कीमत कम हुआ होगा। अगर वर्तमान में किसी चीज का कीमत घटता है, इसका मतलब पहले कीमत ज्यादा हुआ होगा। चलिए आगे आ जाइए, अगला प्रश्न आइए। यह लास्ट है प्रश्न इस टॉपिक का, यानी टॉपिक सिक्स आपका कंप्लीट हो गया। बहुत ही आसान सा टॉपिक था, चाय खाली बस दिमाग लगाना था, सोच करके उत्तर कर देना है। चाय के मूल्य में पच्चीस प्रतिशत का गिरावट आ जाने से एक व्यक्ति छत्तीस रुपया में एक किलो चाय अधिक खरीद पाता है। चाय का पुराना भाव, पुराना भाव कहने का मतलब पहले का कीमत आपको बताना है। हाँ ध्यान दीजिएगा, पुराना भाव बताना है चाय का पहले का, तो पहले वर्तमान कीमत सोचा जाएगा। आखिरकार पच्चीस प्रतिशत गिरावट होने से छत्तीस रुपया में जो है, है ना, एक केजी चाय अधिक खरीद लेता है एक व्यक्ति। अच्छा, ये वही पैसा में एक किलो चाय अधिक खरीद ले रहा है, उसका कारण क्या है? कीमत में पच्चीस प्रतिशत का गिरावट, यानी छत्तीस का जो पच्चीस प्रतिशत है ना, वह वर्तमान में एक केजी का कीमत है, या एक केजी का वर्तमान कीमत है चाय का। लेकिन चाय का प्रारंभिक कीमत पूछा, पहले वाला कीमत आपसे पूछा, पुराना कीमत पूछा, तो कीमत में अभी गिरावट हुआ है वर्तमान में पच्चीस प्रतिशत का। पच्चीस प्रतिशत कमी का फ्रैक्शन आपको क्या सिखलाया है मेरे भाई, पचहत्तर बटा सौ। तो कीमत अभी वर्तमान में घटा है, इसका मतलब पहले कीमत ज्यादा हुआ होगा, ज्यादा करने के लिए ज्यादा वाला ऊपर और कम वाला नीचे, यानी सौ बटा पचहत्तर। काट करके हटा लीजिए, पच्चीस से तीन बार में, तीन से कट जाएगा बारह बार में, यानी इसका पुराना भाव कितना था, बारह रुपए प्रति किलोग्राम। कितना मेरे भाई, बारह रुपए प्रति किलोग्राम आपका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन कौन सा करोगे आप, ऑप्शन नंबर सी जो है वो आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तो इस टॉपिक में हमने दो प्रकार का कीमत आपको निकालने के लिए सिखलाया, एक तो आपसे घटा हुआ मूल्य या फिर वर्तमान मूल्य, एक तो आपसे बढ़ा हुआ मूल्य, एक या फिर वर्तमान मूल्य, वही हम बात बोले हैं। अगर वर्तमान में किसी चीज का कीमत बढ़ता है तो उसको दो नाम से, बढ़ा हुआ मूल्य या वर्तमान मूल्य के नाम से पुकारते हैं। अगर वर्तमान में किसी चीज का कीमत घटता है तो उसका दो नाम, घटा हुआ मूल्य या फिर वर्तमान मूल्य। तो अभी हमने आपको वर्तमान मूल्य निकालने के लिए सिखाया या फिर आरंभिक कीमत निकालने के लिए सिखाया, पुराना कीमत निकालने के लिए सिखाया, पहले वाला कीमत निकालने के लिए सिखाया। बस उल्टा कर लेना है, वर्तमान कीमत निकालिए। अगर वर्तमान में किसी चीज का कीमत बढ़ा है तो पहले का कीमत कम होगा, कम करने के लिए कम वाला ऊपर ज्यादा वाला नीचे। अगर वर्तमान में किसी चीज का कीमत घटा है, इसका मतलब पहले ज्यादा होगा, ज्यादा करने के लिए ज्यादा वाला ऊपर कम वाला नीचे। फ्रैक्शन जैसा बोला जाएगा वैसे ही तैयार करना है। चलिए टॉपिक नंबर सिक्स कंप्लीट कर दिया हमने। आ जाइए टॉपिक नंबर सात में, देखो क्या कहता है मेरे भाई। सात को भी बारीकी ढंग से समझिए। कहता है कि नगर की जनसंख्या 800 है, कहीं कोई फार्मूला नहीं, बस फ्रैक्शन जो आपको सिखलाए हैं, फ्रैक्शन के माध्यम से हम लगभग प्रश्न को सोल्व करने का प्रयास करेंगे। कितना रटोगे भाई, आपको तो सब चीज पढ़ना है, हमारा दिन भर का रोजगार मैथ्स है, आपको जो है जीके जीएस भी पढ़ना है, उसमें देखिए कितना हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी हो गया, करंट हो गया, बहुत सारा चीज आपका उसमें पढ़ना है। उसके बाद आपको मैथ्स भी पढ़ना है, Reasoning भी पढ़ना है, इंग्लिश भी पढ़ना है। उसके बाद पार्टिकुलर अगर कहीं स्टेट वाइज एग्जाम दे रहे हो, झारखंड का, बिहार का, तो उस स्टेट का पार्टिकुलर आपको पढ़ना होगा जीके। तो ये आपको बहुत सारा चीज पढ़ना है, इसलिए आप उस टेक्निक को अपनाइए जो रटना भी ना पड़े और आसानी से हम दिमाग से उसको बना पाए प्रश्न पर, है ना। दिमाग पर जोर देने का प्रयास कीजिए, रटने का प्रयास कभी नहीं करना है। हाँ, जहां हमको लगेगा कि प्रोसेस थोड़ा डिफिकल्ट है तो वहां कुछ हम शॉर्टकट निकालने का प्रयास करेंगे और दिमाग में याद रखने का प्रयास करेंगे। अन्यथा हर चीज को प्रोसेस से ही डील कीजिए ताकि ज्यादा रटने फटने की आवश्यकता भी नहीं हो, आराम से आप प्रश्न भी सोल्व कर पाए। कहता है कि नगर की जनसंख्या वर्तमान में 800 है, इसमें 5% वार्षिक दर से वृद्धि होता है, दो वर्ष के बाद नगर का जनसंख्या क्या होगा। अच्छा देखिए, वर्तमान में नगर का जनसंख्या कितना है मेरे भाई, 800। <clears throat> देखो, जब भी इस प्रकार का प्रश्न पूछा जाए तो सबसे पहले दिमाग में इस बात को बैठाना मेरे भाई कि जिस समय का पूछा गया है उस समय होने क्या वाला है। अच्छा एक सिंपल सा बात है, दो वर्ष बाद नगर का जनसंख्या पूछा है। अच्छा जनसंख्या कभी रुकने का चीज है, यह तो कंपाउंड इंटरेस्ट के हिसाब से बढ़ता है भाई, है ना। देखिए पीढ़ी दर पीढ़ी आपका परिवार, जैसे आपके पिताजी हो गए, फिर आप हो गए, फिर आपका बाल बच्चा, फिर आपके बाल बच्चा का बाल बच्चा, वो तो बढ़ते चला जाता है, घटने का तो नाम ही नहीं है। तो अगर वर्तमान में नगर का जनसंख्या 800 है और बोल भी दिया है 5% की दर से वृद्धि होता है जनसंख्या में, हर साल 5%, दो वर्ष बाद जनसंख्या क्या होगा, तो यह तो कंफर्म है कि जनसंख्या बढ़ेगा।
अब देखिए दो वर्ष बाद पूछा तो पहले पांच प्रतिशत वृद्धि का फ्रैक्शन मन में तैयार करो, तो क्या होगा, पांच प्रतिशत वृद्धि का फ्रैक्शन चला तो कहोगे सर एक सौ पांच बटा सौ, कितना मेरे भाई, एक सौ पांच बटा सौ। अब देखिए जितना वर्ष का बात करेगा ना फ्रैक्शन का इस्तेमाल उतना बार कर लेना, तो हम जान गए, बस हम पहले सोच लेंगे कि जिस समय पूछा गया जिस समय का उस समय स्थिति क्या बनने वाला है, तो उस समय जनसंख्या बढ़ेगा, बढ़ाने के लिए बड़ा वाला ऊपर और छोटा वाला नीचे। पांच प्रतिशत वृद्धि का फ्रैक्शन एक सौ पांच बटा सौ, दो वर्ष बाद पूछा तो फ्रैक्शन का इस्तेमाल दो बार करेंगे, एक सौ पांच बटा सौ। चलिए कैलकुलेट कर लीजिए, यह हो जाएगा इक्कीस, यह कितना मेरे भाई, यह हो जाएगा बीस। फिर देखो यह हो जाएगा आपका इक्कीस, यह कितना हो जाएगा आपका बीस, बीस बीस है चार सौ से आपका दो बार में, इक्कीस का स्क्वायर हो गया चार सौ इकतालीस गुना दो, यानी आपका रिजल्ट कितना हो जाएगा आठ सौ बेरासी। कितना मेरे भाई, आठ सौ बेरासी हो जाएगा। यानी दो वर्ष बाद नगर का जनसंख्या कितना मेरे भाई, आठ सौ बेरासी। बहुत ही आसान सा टॉपिक यह भी है, केवल फ्रैक्शन को आप सही तरीका से यूज करने के लिए सीखिए। हमने आपको सिखलाया है मूल फ्रैक्शन सौ बटा सौ, अगर लाभ या वृद्धि का फ्रैक्शन का बात करें तो जोड़ करके निकालते हैं, जोड़ते हैं तो ऊपर जोड़ते हैं, नीचे कोई परिवर्तन, नीचे परमानेंट सौ होगा। हानि बट्टा छूट कमी का फ्रैक्शन घटा करके घटाएंगे तो ऊपर घटाएंगे, नीचे कोई परिवर्तन नहीं होगा। चलिए आगे बढ़िए। एक नगर की जनसंख्या जो है वह वर्तमान में कितना है, पचास हजार है। कितना मेरे भाई, एक नगर का जनसंख्या वर्तमान में कितना है, पचास हजार है। अब क्या कहता, तीन लगातार वर्षों में इसकी वृद्धि दर पांच दस बीस रही, तीन वर्ष से अंत में इसकी जनसंख्या क्या होगी। जनसंख्या बढ़ रहा है तो तीन साल, हाँ यहाँ पर रेट अलग अलग है तो अलग अलग फ्रैक्शन से गुना करेंगे। पहला साल पांच प्रतिशत बढ़ा, आगे बढ़ेगा ही, घटने का तो नाम ही नहीं है। पांच प्रतिशत बढ़ा तो एक सौ पांच बटा सौ, दूसरा साल दस प्रतिशत बढ़ा एक सौ दस बटा सौ, तीसरा साल जो है आपका बीस प्रतिशत बढ़ा तो यह हो जाएगा आपका एक सौ बीस बटा कितना हो जाएगा आपका सौ। चलिए निकाल लीजिए तीन वर्ष के अंत में जनसंख्या। अब देखो यहां से चार शून्य चार शून्य काट करके हटा दो मेरे भाई, है ना। पांच से काट लीजिए कितना बार में, बीस बार में। अच्छा बीस से काट लीजिए कितना बार में आपका कट जाएगा, छह बार में। यह हो जाएगा छह सौ साठ, है ना। अच्छा छियासठ में आप सौ से गुना करोगे तो कितना हो जाएगा, छियासठ सौ, और फिर आपका हो जाएगा छियासठ सौ, और उसके बाद फिर पांच से आप गुना करोगे, यानी फिर एक शून्य बैठाओगे, एक जीरो छोड़ रहे हैं, यानी उनहत्तर हजार तीन सौ वाला ऑप्शन आना चाहिए मेरे भाई। क्या हो जाएगा, उनहत्तर हजार तीन सौ, क्या हो जाएगा, उनहत्तर हजार तीन सौ। छह सौ साठ गुना एक सौ पांच है ना, तो छह सौ साठ में पहले सौ से गुना कर लीजिए और फिर छह सौ साठ में तीन से गुना करके जोड़ लेंगे, उनहत्तर हजार तीन सौ हो जाएगा। यानी तीन वर्ष के अंत में नगर का जनसंख्या उनहत्तर हजार तीन सौ। ऑप्शन कौन सा करोगे, ऑप्शन नंबर सी जो है वह आपका राइट आंसर है। चलिए अगला प्रश्न पे आ जाइए। देखो क्या कहता है मेरे भाई, कहता है कि मशीन के मूल्य में दस प्रतिशत का वार्षिक कमी होता है। मशीन का कीमत हर साल क्या होता है? दस प्रतिशत घटता है। यदि इसका वर्तमान कीमत जो है कितना है? वर्तमान कीमत सतासी हजार चार सौ अस्सी है, तो तीन साल पहले पूछा। अब सोचो कि जिस समय का पूछा गया उस समय क्या स्थिति रहा होगा। अरे भैया, इसका मशीन का कीमत आगे के दिनों में हर साल जो है दस प्रतिशत घट रहा है, तो कीमत आगे घट रहा है हर साल, इसका मतलब पहले तो कीमत ज्यादा ना होगा। तो दस प्रतिशत कमी का फ्रैक्शन पहले सोचो मन में, दस प्रतिशत कमी का फ्रैक्शन नब्बे बटा सौ, लेकिन आपसे पहले का अगर बाद का पूछता तो कीमत घटता, पहले का पूछा यानी पहले कीमत ज्यादा होगा, दिन प्रतिदिन घट रहा है, इसका मतलब पहले ज्यादा, ज्यादा करने के लिए ज्यादा वाला ऊपर कम वाला नीचे। दस प्रतिशत कमी का फ्रैक्शन नब्बे बटा सौ, लेकिन बढ़ाना है बड़ा वाला ऊपर छोटा वाला नीचे। तीन साल पहले जाना है, फ्रैक्शन का प्रयोग तीन बार कर लेंगे। कितना बार? तीन बार। हाँ ध्यान दीजिएगा, एक शून्य दो शून्य तीन शून्य काट करके हटा लीजिए। नौ का क्यूब सात सौ उनतीस से काट लीजिए, कितना बार में? एक बार में, दो बार में, एक जीरो लगा दीजिए, यानी आपका उत्तर हो जाएगा एक सौ बीस पर कई जीरो बचा, तीन जीरो और लगा दीजिए, यही है मेरे भाई, यह हो जाएगा, यानी एक लाख बीस हजार, क्या हो जाएगा? एक लाख बीस हजार रुपया हो जाएगा। तीन साल पहले मशीन का कीमत क्या हो जाएगा? एक लाख बीस हजार रुपया, नहीं एक लाख बीस हजार रुपया जो है वह हो जाएगा आपका कीमत, है ना, एक लाख बीस हजार रुपया। चलिए अगला प्रश्न पे आ जाओ। देखो अगला प्रश्न क्या कहता है, कहता है कि जेवर के मूल्य में, है ना, चलिए आभूषण का बात किया है, पांच प्रतिशत प्रति वर्ष की दर से वृद्धि होता है, यदि इसका वर्तमान कीमत जेवर का जो है अठासी सौ बीस है, तो आपसे कहता दो साल पहले, अरे चेला हर वर्ष जेवर के मूल्य में पांच प्रतिशत का वृद्धि होता है, तो आगे के दिनों में तो कीमत बढ़ेगा, लेकिन पहले तो कीमत कम रहा होगा। आपसे दो साल पहले का पूछा, आगे के दिन में कीमत पांच प्रतिशत वार्षिक दर से बढ़ता है, इसका मतलब पहले कीमत कम होगा। पांच प्रतिशत वृद्धि का फ्रैक्शन क्या लिखोगे? एक सौ पांच बटा सौ, लेकिन जिस समय का पूछा गया उस समय कीमत कम होगा, तो कम करने के लिए कम वाला ऊपर ज्यादा वाला नीचे। दो साल पहले जाना है, इसलिए फ्रैक्शन का प्रयोग दो बार करना है। सौ बटा कितना हो जाएगा आपका एक सौ पांच, यह हो जाएगा आपका बीस, यह कितना मेरे भाई इक्कीस, यहाँ हो जाएगा आपका बीस और ये कितना हो गया आपका इक्कीस। चार सौ इकतालीस से काट लीजिए कितना बार में, बीस बार में, यानी यह कितना हो जाएगा आपका आठ हजार, कितना मेरे भाई आठ हजार रुपया हो जाएगा। आठ हजार ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है, इसलिए इनमें से कोई नहीं आपका राइट आंसर होगा। क्या हो जाएगा मेरे भाई? इनमें से कोई नहीं है ना। चलिए अगला प्रश्न पे आ जाइए।
सब एक ही प्रकार का प्रश्न है, कोई अलग नहीं है। एक नगर की जनसंख्या पांच प्रतिशत प्रतिवर्ष बढ़ती है, यदि इसकी वर्तमान जनसंख्या, ध्यान दीजिएगा, नगर का वर्तमान में जनसंख्या बिरानवे सौ इकसठ है, तीन वर्ष पहले पूछा, जनसंख्या पांच प्रतिशत के हिसाब से हर साल बढ़ता है तो पहले तो कम होगा, आगे का दिन का बात करता तो बढ़ता, पीछे का बात कर रहा है तो घटाएंगे, तीन साल पहले जाना है तो कम होगा, कम करने के लिए कम वाला ऊपर ज्यादा वाला नीचे, पांच प्रतिशत वृद्धि का फ्रैक्शन एक सौ पांच बटा सौ, लेकिन कम करना है तो कम वाला ऊपर ज्यादा वाला नीचे, यानी सौ बटा कितना मेरे भाई एक सौ पांच। काट लीजिए, बीस पच्चीस सौ, इक्कीस पचे पचोतल से, फिर देखिए बीस पच्चीस सौ, इक्कीस पचे पचोतल से, फिर देखो बीस पच्चीस सौ, इक्कीस पचे, यानी इक्कीस का क्यूब बिरानवे सौ इकसठ, बीस का क्यूब कितना हो जाएगा तो आठ हजार, कितना मेरे भाई आठ हजार। तीन साल पहले नगर का जनसंख्या कितना था तो आठ हजार था। बस सिंपल सा बात है इस टॉपिक में, बस यही सोचो कि जिस समय का पूछा गया उस समय स्थिति क्या बनता है, मान बढ़ाना है या फिर घटाना है। अगर बढ़ाना होगा तो बड़ा वाला ऊपर छोटा वाला नीचे, अगर घटाना होगा तो छोटा वाला ऊपर बड़ा वाला नीचे। चलिए अगला प्रश्न पे आ जाइए, और यह लास्ट प्रश्न है आपका, टॉपिक नंबर सात भी हमने आपका कंप्लीट करवा दिया पूर्ण रूपेण। देखो क्या कहता है, एक धातु के मूल्य में चार प्रतिशत वार्षिक दर से वृद्धि होता है, यदि इसका वर्तमान कीमत जो है, अच्छा वर्तमान कीमत धातु का कितना है पंद्रह हजार, हर साल चार परसेंट बढ़ता, दो वर्ष बाद पूछा तो कीमत बढ़ेगा ही एक सौ चार बटा सौ, और फिर लगा लीजिए एक सौ चार बटा सौ। चलिए काट करके हटा लीजिए, देखिए दो शून्य काट लीजिए, पचास से तीन बार में मेरे भाई, और फिर कट गया आपका दो बार में, दो से कितना बार में, यह कट जाएगा बावन बार में। इकाई स्थान को देख लीजिए, सिंपल सा बात है, जीरो तो आएगा ही नहीं, तो कंफर्म उत्तर ऑप्शन नंबर बी होगा। देख लो चार दूना आठ तरीके चौबीस, इकाई स्थान पर चार वाला मात्र एक ही ऑप्शन है, है ना, तो सोलह हजार दो सौ चौबीस कितना मेरे भाई, सोलह हजार दो सौ चौबीस रुपया, यही है धातु का कीमत जो है, है ना, कितना हो जाएगा दो वर्ष बाद, तो सोलह हजार दो सौ चौबीस। देखिए हम आपको बार बार बोलते हैं, हर टेक्निक को आपको पकड़ के रखना है, ऐसा नहीं कि एग्जाम में कैलकुलेशन आप गुना करना, क्यों गुना करें भाई, जब ऐसा ही उत्तर मिल जा रहा है, हमको नौकरी लेने से मतलब है, फालतू का विद्वान नहीं बनना आपको, आपको वह टेक्निक सीखना जो आपको नौकरी दिलाए, है ना। आप हर स्थिति को समझ के देखिए, इकाई स्थान से उत्तर दे देना, दहाई स्थान से उत्तर दे देना है, है ना, तो इकाई स्थान पर जीरो तो कहीं आने का सवाल ही नहीं था, है ना, तो बस ऑप्शन नंबर सी होगा। देख लेते हैं इकाई स्थान चार दूना आठ तरीके चौबीस, चार वाला उत्तर कर लेंगे, सोलह हजार दो सौ चौबीस, है ना। चलिए आपका ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी, यानी टॉपिक नंबर सात प्रश्न संख्या सत्तावन तक हमने आपको कंप्लीट करवा दिया। कल चलेंगे टॉपिक नंबर आठ से। आप तब तक जितना भी क्लास हुआ है percentage का, सारा प्रश्न का आप रिवीजन कीजिए, पीडीएफ आपको प्रोवाइड कर दिया गया है, सारा कंसेप्ट का, सारा प्रश्न का रिवीजन करते रहिए। यह भी चैप्टर हम पूर्ण रूपेण जैसे शुरू से समाप्त करते आ रहे हैं हर चैप्टर को, यह भी चैप्टर को बारीकी ढंग से कंसेप्ट के साथ टॉपिक बाय टॉपिक करके हम खत्म करेंगे, कहीं घबराने की कुछ भी बात नहीं है। जो चैप्टर एक बार हो जाएगा समझिए उसमें आपको एकदम पूर्णतः जो है सही दिशा में जानकारी हो जाएगा। हम ही नहीं कहते हैं आपको विद्वान बना देंगे, लेकिन हाँ इतना जानकारी जरूर दे देंगे कि आपको नौकरी लग जाएगा, है ना। आप मेहनत कीजिए बस मेरे साथ, है ना, जितना कहते हैं उतना काम करते रहो आप। चलो फिर मुलाकात होगी कल की क्लास में। जय हिंद, जय भारत।